Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 160 यानी 160, जिसमें हम देखेंगे हिंदी की बोलियां। तो देखते हैं हिंदी की बोलियों से संबंधित अपने प्रश्न। गौर करें, प्रश्न है, किसी सीमित क्षेत्र में, किसी सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली स्थानीय भाषा को क्या कहते हैं? ठीक है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, बोली कहते हैं। ठीक है, तो एक क्षेत्र जो कि सीमित है और वहाँ पर बोली जाने वाली स्थानीय भाषा, उस स्थान से जुड़ी हुई भाषा, ठीक है, जो विशेष रूप से बोली जाती है तो उसे हम बोली कहते हैं। ठीक, देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। गौर करेंगे दोस्तों, व्याख्या पर ध्यान दें। किसी सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली स्थानीय भाषा को बोली कहते हैं। उपभाषा का क्षेत्र विस्तृत होता है और जो उपभाषा होती है दोस्तों उसका क्षेत्र विस्तृत होता है। ठीक है, इसके अंतर्गत क्या आती हैं? बोलियां। ठीक है, यानी देखें तो पहले भाषा, ठीक है, पहले भाषा, फिर उपभाषा, ठीक है, उपभाषा, उसके बाद क्या आ गई? उसके बाद आ गई बोलियां। ठीक है, ध्यान रखें। ठीक, तो ये परिभाषा है एक तरह से किसकी? बोली की। किसी सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली स्थानीय भाषा को बोली कहते हैं। ठीक है, और यह किसके अंतर्गत आती है? उपभाषा के अंतर्गत आती है। क्या? बोलियां। ठीक, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान देंगे, इनमें से कौन सी राजस्थान की बोली नहीं है? तो राजस्थान की बोली नहीं है वाला प्रश्न है, ध्यान दें। ऑप्शन बी बुंदेली। बुंदेली राजस्थान की बोली नहीं है, बुंदेलखंड में बोली जाती है बुंदेली। ठीक, तो यहाँ की राजस्थान की बोलियां कौन-कौन सी हैं ये भी देखें। मारवाड़ी, मेवाती और मालवी। मारवाड़ी, मेवाती और मालवी। ठीक है, ये सभी बोलियां राजस्थान में बोली जाती हैं और जो नहीं बोली जाती वो कौन सी है? बुंदेली। ठीक है, देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। गौर गौर करेंगे दोस्तों, पश्चिमी राजस्थानी, पश्चिमी राजस्थानी के अंतर्गत मारवाड़ी। देखो पश्चिमी राजस्थानी की बात हो रही है, ठीक है, तो ध्यान दें, यानी कि राजस्थान में भी जो चार दिशाएं हैं उनमें से एक की बात हो रही है पश्चिमी राजस्थानी। ठीक है, जिसके अंतर्गत मारवाड़ी, उत्तरी राजस्थानी, ठीक है, पश्चिमी राजस्थानी के अंतर्गत तो आएगी मारवाड़ी, ठीक, और उत्तर, देखो डायरेक्शन ऐसे डिवाइड कर लो, मान लीजिए कि ये राजस्थान है, इसकी उत्तर दिशा ये है, पश्चिम ये है, ठीक है, पूर्व ये है और ये क्या है, दक्षिण, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग समझे चीज़ों को, तो पश्चिमी राजधानी राजस्थानी के अंतर्गत मारवाड़ी आएगी, मारवाड़ी, ठीक है, और उत्तरी राजस्थानी के अंतर्गत क्या आएगी, मेवाती, मेवाती, ध्यान रखें, ठीक। फिर है दक्षिणी राजस्थानी, इसके अंतर्गत आएगी मालवी, यहाँ पर क्या आएगी, मालवी, ठीक है, मालवी। और पूर्वी राजस्थानी के अंतर्गत कौन सी आएगी, पूर्वी का नहीं बताया है, देखते हैं क्या है। तो पहले तीन बात ध्यान रखें, उत्तर राजस्थान में मेवाती बोली जाती है, पश्चिम राजस्थान में मारवाड़ी बोली जाती है और दक्षिण में, दक्षिण राजस्थान में माल मालवी बोली बोली जाती है। ये बात ध्यान रखें, तीन चीजें, ठीक। इसके अलावा जो बुंदेली, बुंदेली मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश की, ध्यान से समझें, बुंदेली मध्य प्रदेश यानी कि एमपी, ठीक है, और यूपी, इसकी जो सीमा से सटे हुए बुंदेलखंड के जो छः छः जगह हैं, ठीक है, यानी मध्य प्रदेश, एमपी और यूपी से जो सटी हुई सीमा से लगे हुए जो क्षेत्र हैं, ठीक है, छह क्षेत्र हैं जिनको हम क्या कहते हैं, बुंदेलखंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। वहां पर कौन सी बोली बोली जाती है, तो बुंदेली बोली जाती है। बुंदेलखंड से अभिप्राय मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों की सीमा से सटे हुए छह राज्य, छह स्थान, ठीक है, ध्यान रखें दोस्तों। तो ये मुझे लगता है कि बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। एक बार व्याख्या को फिर से देख लेते हैं ताकि चीज़ें और क्लियर हो जाएं। तो पश्चिमी राजस्थानी के अंतर्गत मारवाड़ी, उत्तरी राजस्थानी के अंतर्गत मेवाती और दक्षिणी राजस्थानी के अंतर्गत मालवी बोली आती है, ठीक है। बुंदेली मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश की सीमा से सटे बुंदेलखंड में बोली जाती है, ठीक है। तो ये दोस्तों माइंड मैपिंग करनी होगी आपको ताकि चीज़ें याद हो जाएं, ठीक है। बाकी एक कॉमन वर्ड माँ, देखो राजस्थान में माँ से मारवाड़ी, माँ से मेवाती और माँ से मालवी, तो ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीक है। तीन वर्ड कॉमन आ रहे हैं, तीनों की स्टार्टिंग माँ से हो रही है, तो ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, मैथिली बोली, मैथिली बोली के लोकप्रिय कवि कौन हैं? तो ऑप्शन सी विद्यापति, मैथिल कोकिल भी कहा जाता है जिन्हें, तो मैथिली बोली के लोकप्रिय कवि विद्यापति हैं, ठीक है, आदिकालीन कवि हैं ये, तो ध्यान रखें। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या।
गौर करेंगे दोस्तों व्याख्या पर। मैथिली बोली के, मैथिली बोली के लोकप्रिय कवि कौन है? विद्यापति हैं, ठीक है, विद्यापति, ठीक। विद्यापति मिथिला निवासी, मिथिला निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? मिथिला के थे, इसलिए वहां पर बोली जाने वाली कौन सी बोली का प्रयोग करते थे? मैथिली का, ठीक है। और इस भाषा के ये लोकप्रिय कवि रहे हैं, ठीक, विद्यापति, ध्यान रखें। मैथिल कोकिल की उपाधि भी इन्हें प्राप्त हुई है। मैथिल कोकिल की उपाधि से भी इन्हें विभूषित किया गया है। और विद्यापति ने पदावली में राधा कृष्ण की प्रेम लीलाओं का वर्णन किया है। किस भाषा में? मैथिली भाषा में। विद्यापति की पदावली मैथिली भाषा में है, जिसमें उन्होंने राधा कृष्ण की प्रेम लीलाओं का वर्णन किया है, ठीक है। उन्होंने संस्कृत में, संस्कृत में शैव सर्वसार, संस्कृत भाषा में शैव सर्व स्वसार, सॉरी शैव सर्वस्व सार, ये नाम है, शैव सर्वस्व सार लिखा। गंगा वाक्यावली, भू परिक्रमा, भू परिक्रमा, पुरुष परीक्षा आदि, ये सभी उन्होंने, यानी कि चार रचनाएं की उन्होंने संस्कृत में। कौन कौन सी? शैव सर्वसार, सैर, शैव सर्व सर्वस्व सार, ठीक है, गंगा वाक्यावली, भू परिक्रमा, पुरुष परीक्षा। तो ध्यान रखें दोस्तों, चारों इंपॉर्टेंट हैं, ये संस्कृत भाषा में है। और जो इन्होंने अवहट्ट भाषा में लिखी, तो अवहट्ट में जो लिखी वो है दोस्तों कीर्तिलता और कीर्ति पताका, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कीर्तिलता और कीर्ति पताका किस भाषा में लिखी विद्यापति ने, तो आप बताएंगे अवहट्ट भाषा में, ठीक है। फिर है दोस्तों देश भाषा मैथिली, देश भाषा मैथिली में पदावली का उन्होंने गान किया है। किसने? विद्यापति ने। तो ये बातें थी कुछ विद्यापति के संदर्भ में जो कि इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। बहुत ही इम्पोर्टेंट कवि हैं ये आदिकालीन, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, अंगिका, अंगिका किस राज्य की बोली है? तो ऑप्शन डी बिहार राज्य की बोली है अंगिका, ठीक है। अंगिका नाम ध्यान रखें, अंगिका है। देखते हैं इसकी व्याख्या प्रश्न की, गौर करें। अंगिका बिहार राज्य की बोली है। कहाँ की? बिहार राज्य की बोली है अंगिका, ठीक। यह नेपाल के तराई वाले प्रदेश में, नेपाल, नेपाल के तराई वाले प्रदेश में बोली जाती है अंगिका, ठीक है। अंग जनपद, अंग, ठीक है, एक अंग जनपद हुआ करता था ये, ये बहुत पहले की बात है, ये ऋग्वेद काल के बाद, ठीक है, ऋग्वेद काल की बात है ये। तो अंग एक जनपद होता था जिसकी राजधानी थी चंपा। ये इतिहास का विषय है दोस्तों, ठीक है। अंग की राजधानी थी चंपा, ठीक है। तो ये जनपद के कारण यहाँ पर जनपद था ये एक, एक समय में, ये पहले की बात है, ठीक। तो इस बोली का नाम क्या पड़ा था? अंगिका। तो एक जनपद था कौन? अंग, ठीक है। अंग एक जगह है जो कि एक समय में जनपद रहा था, ठीक है। तो जनपद किसे कहते हैं? जहां लोगों का समूह रहता है, जनपद, ठीक है। और जनपद, जनपद से बड़ा होता है महाजनपद, ठीक है। और उस समय जो था वज्जी महाजनपद था, ठीक है। ये इतिहास का विषय है, केवल इतना जाने कि अंग एक जनपद था जिसकी बोली का नाम अंगिका था, ठीक है। और बिहार में, ये बिहार के आसपास का क्षेत्र था मगध एक समय में, ठीक है। मगध एक समय में बहुत बड़ा जनपद रहा है, महाजनपद का था, ठीक है, मगध, जहाँ पर अशोक और ये सब आए थे, ठीक है। इन सब ने अजात शत्रु वगैरह के समय की बात हो रही है दोस्तों, ये उस समय हुआ करते थे ये नाम इनके, बिहार वगैरह। ये जो हमारे आज हम देखते हैं नए नाम, ये सारे पहले पुराने नाम से जाने जाते थे, ठीक है। जैसे कि कौशल था अयोध्या, ठीक है, और मगध था बिहार, पाटलिपुत्र थी पटना, ठीक है, ये पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र पटना, ठीक। तो इस तरीके से कई सारे मतलब नाम थे जो कि पुराने थे, ठीक है। अब उनके नाम बदलकर ये नए नाम रख दिए गए, ठीक। तो ध्यान रखें दोस्तों, अंग जनपद के कारण इस बोली का नाम अंगिका पड़ता है, ठीक है। बिहार में मैथिली और मगही कौन कौन सी भाषा बोली जाती है बिहार में? तो ध्यान रखें, बिहार में एक तो मैथिली बोली जाती है और एक मगही भाषा बोली जाती है, ठीक है। मैथिली और मगही दो भाषाएं बोली जाती हैं। मगध से बना है मगही, बिहार का पुराना नाम मगध था, ठीक है, इसलिए ध्यान रखें मगही, मगही और मैथिली भाषा बिहार में बोली जाती हैं। ये भाषा नहीं बोलियां हैं, ठीक है, ये ध्यान रखें। अग, अगला प्रश्न है, ध्यान देंगे दोस्तों, क्या है? ग्वालियर की बोली कौन सी है? ग्वालियर कहाँ पड़ता है? एमपी में पड़ता है ग्वालियर, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ की बोली कौन सी है? तो ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए बुंदेली है। ग्वालियर की बोली बुंदेली है। अभी हमने पिछले प्रश्न में पढ़ा था कि एमपी और यूपी की सीमा से लगने वाले जो छह क्षेत्र हैं, ठीक है, उन्हें बुंदेलखंड के नाम से जाना जाता है और वहां पर बोली जाने वाली जो बोली है वो है बुंदेली। तो ग्वालियर भी कहाँ आता है? एमपी में ही आता है। तो यहाँ की बोली क्या है? बुंदेली है, ठीक है, ध्यान रखें। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या।
गौर करेंगे दोस्तों, बुंदेली बुंदेलखंड की बोली है। किसकी? बुंदेलखंड की बोली है। ये बात अभी मैंने बताई, ध्यान से सुने अब कौन कौन से आते हैं। ठीक, झांसी, जालौन, हमीरपुर, ग्वालियर जिले। ठीक है, ये चार जिले हैं। कौन कौन से? झांसी, जालौन, हमीरपुर। हमीरपुर के खंडर एक कहानी पढ़ हुआ करती थी ये स्कूल टाइम पर, आपने सुना होगा। ठीक है, तो झांसी, जालौन, और झांसी में कौन थी? झांसी की रानी लक्ष्मी बाई। ठीक है, ये वहीं की बात हो रही है। तो झांसी, जालौन, हमीरपुर, ग्वालियर, इन जिले के पूर्वी क्षेत्रों में यह बोली बोली जाती है। ठीक है, यह बोली बोली जाती है कौन सी? बुंदेली। ठीक है, मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश के दामोह दामोह, सागर, सिवनी, नरसिंहपुर जिले को भी, जिले, इन सभी जिलों की भी बोली क्या है? बुंदेली है। क्या क्या नाम है? दामोह, सागर, सिवनी, नरसिंहपुर, ये चार जगह और हैं जहां पर बुंदेली बोली बोली जाती है। ठीक है, फिर है दोस्तों छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा और होशंगाबाद, होशंगाबाद। ठीक है, छिंदवाड़ा और होशंगाबाद तक के कुछ हिस्सों में भी बुंदेली बोली जाती है। ठीक है, अब देखते हैं ब्रज भाषा। ब्रज भाषा कन्नौजी और बुंदेली। कन्नौजी, अब ये तीन भाषाओं की बात हो रही है। कौन कौन सी? ब्रज भाषा, कन्नौजी और बुंदेली। ये तीनों बोलियां आपस में एक दूसरे से बहुत कुछ मिलती जुलती हैं। ब्रज भाषा, कन्नौजी और बुंदेली, इन तीनों की, की जो ये तीनों बोलियां क्या हैं, एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मिलती जुलती बोलियां हैं। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों। प्रश्न हमारा था कि ग्वालियर की भाषा कौन सी है, ग्वालियर में कौन सी बोली बोली जाती है, तो आप ध्यान रखें बुंदेली। ठीक है, देखते हैं अगला प्रश्न। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, झांसी, जालौन, हमीरपुर, इन तीन जगहों पर कौन सी बोली प्रचलित है? झांसी, जालौन, हमीरपुर में कौन सी बोली प्रचलित है? तो ऑप्शन ए बुंदेली। ठीक है, बुंदेली बोली प्रचलित है झांसी, जालौन और हमीरपुर में। ठीक है, यूपीपीएससी एलटी ग्रेड परीक्षा 2018 में पूछा गया प्रश्न है ये। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।